So hey guys, welcome back to another video of this channel. और आज हमारा रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट जो कि फिजिक्स के चैप्टर फिफ्थ है उसका सेकंड पार्ट है। तो कल इस चैप्टर में हमने पढ़ लिया था रिफ्रैक्शन क्या होता है, क्यों होता है, और एक बार हमने देख लिया था रिफ्रैक्शन कैसे अकर हो रहा है। हमने तीन मीडियम लिए थे, एयर, वाटर और ग्लास, ये तीन मीडियम होते हैं। और एयर और ग्लास के बीच में हमने रिफ्रैक्शन एक बार अकर करके भी दिखा दिया था, जो अभी हमारे सामने है। हमें ये पता चला था कि एंगल आर एंगल आई के यूजुअली इक्वल नहीं होगा, इधर ग्रेटर और इधर स्मॉलर। जबकि हमने रिफ्लेक्शन पढ़ा था एंगल आई एंगल आर के इक्वल होगा, लेकिन वो आर था रिफ्लेक्शन, ये आर है रिफ्रैक्शन। इस चैप्टर में भी हमें एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन पढ़ना है। और आज जो हमें पढ़ना है वो पढ़ना है ऑप्टिकली रेयरर और डेंसर मीडियम, जिससे हम ये बता पाएंगे कि कैसे लाइट की बेंडिंग अकर होगी, वो और दूर जाएगी या फिर और पास की तरफ आएगी। ठीक है, सो पहले समझते हैं ऑप्टिकली रेयरर मीडियम और optically denser medium. Optically rarer और ऑप्टिकली डेंसर मीडियम से पहले हमें ये समझना है कि मीडियम क्या होता है। तो मीडियम की बात करें तो फिजिक्स के टर्म्स में एक ऐसा सब्सटेंस जिसमें लाइट हमारी ट्रैवल करती है और वो ट्रांसपेरेंट होता है, उसे हम मीडियम कहते हैं। यानी कि एक ऐसा सब्सटेंस जिसे हम देख भी सकते हैं, देख सकते हैं क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है और उसमें से लाइट ट्रेवल करती है, हम उसे कहेंगे मीडियम। अब एग्जाम्पल के लिए एयर, वाटर, ग्लास, कुछ ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक्स, केरोसिन, इथेनॉल यानी अल्कोहल एटसेट्रा, ये कुछ भी मीडियम के एग्जाम्पल हो सकते हैं। हर मीडियम की अपनी अलग-अलग ऑप्टिकल डेंसिटी होती है। Optical density of each medium is different. अगर हम कंपेयर करें तो जिस मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा है, यानी कि वो ऑप्टिकली रेयरर मीडियम है। ठीक है, ऑप्टिकली रेयरर क्या होगा, जिस मीडियम में speed of light is comparatively more. हमें साफ पता चल रहा है रेयरर और डेंसर, क्योंकि ये दोनों कंपैरेटिव, अ, डिग्री के दो वर्ड्स हैं, यानी हम इसे कंपैरेटिव टर्म में ही यूज़ करेंगे कि स्पीड ऑफ लाइट जिसमें ज़्यादा होगी वो ऑप्टिकली रेयरर होगा, यानी जिसमें कम होगी speed of light that is optically denser medium. ठीक है, नेक्स्ट चीज़ हमें, हमें पढ़ने को मिलती है कि एग्जाम्पल के लिए जो स्पीड ऑफ लाइट है वाटर में, अ, that is 2.25 into ten to the power eight metre per second. ठीक है, वहीं जो हमारी स्पीड ऑफ लाइट है in air that is 3 into ten to the power eight metre per second, और speed of light in glass 2 into ten to the power eight metre per second. अब अगर मैं आपको बोलूं कि आप इन्हें ऑर्डर वाइज लगाइए, असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग में, कि कौन सा सबसे ज़्यादा रेयरर है, कौन सा सबसे कम, तो साफ पता चल रहा है स्पीड ऑफ लाइट सबसे ज़्यादा किस में है। स्पीड ऑफ लाइट हमारी सबसे ज़्यादा है 3 into ten to the power eight metre per second, यानी कि एयर में, यानी कि जो सबसे रेयर मीडियम है, rarer medium that is air, optically rarer. उससे कम है स्पीड ऑफ लाइट वाटर में, that is 2.25 into ten to the power eight metre per second. तो यानी कि ये जो वाटर है ये एक ऐसे मीडियम है जो एयर के कंपैरिजन में तो ऑप्टिकली डेंसर है, वहीं क्योंकि इसकी स्पीड ग्लास की स्पीड से ज़्यादा है तो इसलिए ये उससे कंपैरेटिवली रेयरर है। वहीं ग्लास की स्पीड दोनों से ज़्यादा है, वो सॉरी कम है, यानी क्योंकि जब लाइट ग्लास में जाती है so travels with speed of 2 into ten to the power eight metre per second, तो इसकी वजह से हमारा, अ, जो ग्लास है that is optically denser than both. ठीक है, इतना आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट चीज़ हमारी आती है कि एक कंक्लूजन निकला, कंक्लूजन ये निकला है on the basis of refractive index, हम जो अभी पढ़ेंगे कुछ टाइम में। कंक्लूजन क्या है कि अगर एक रे ऑफ लाइट जाती है from rarer to denser medium, speed of light goes from rarer to denser medium, so जो आपकी लाइट रे होती है that moves towards the normal या फिर बेंड्स टुवर्ड्स द नॉर्मल। अभी आपको एग्जांपल भी इसका पता चल जाएगा। और अगर डेंसर टू रेयरर जा रही है तो the speed of light bends away from the normal.
अब डायग्राम की मदद से अगर हम समझे जो कल बनाया था, ये इसलिए मैंने आज इरेज नहीं किया, ये हमारा जो डायग्राम है इसमें अगर आप ध्यान दो, दो मीडियम है, एयर और ग्लास। हमें अभी पता चल गया कि एयर है rarer medium in comparison to glass. ठीक है, अब अगर हम ध्यान से देखें, यहाँ लिख दूँ मैं अगर रेयरर और ये डेंसर, तो लाइट रे पहले रेयरर में एयर में और फिर ग्लास में आ रही है, क्योंकि रेयर टू डेंस डेंसर आ रही है, तो यहाँ पे अगर आप ध्यान दो तो ये इस तरफ जो बेंड हो रही है that is bending towards normal. वहीं जब यहाँ से जा रही है तो denser to rarer, it is bending away from the normal. ठीक है, साफ पता चल रहा होगा, एक बार आप लोग इसे देख लो जिससे अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक है, अब नेक्स्ट चीज़ हमें पढ़नी है कि अगर आपकी कोई लाइट मीडियम चेंज करती है तो उसका रिफ्रैक्शन होता है। इस रिफ्रैक्शन के इफेक्ट क्या क्या होते हैं। इफेक्ट्स ऑफ रिफ्रैक्शन। फर्स्ट, आपने देखा होगा कि एक आपने पेंसिल ली और उसे, अ, वाटर में डिप किया तो आपको दिखेगी कि वो बेंट होती है, बेंडिंग ऑफ पेंसिल। वो इसी, उसका रीज़न यही है कि क्योंकि रेयर से डेंसर में जा रही है, एयर से वाटर में, तो इसलिए वो बेंड होती है, it bends towards the normal. ठीक है, या पूल ऑफ वाटर है वो कम डेंसर दिखता है बाहर से एज कंपेयर टू जितना होता है। जो स्टार्स होते हैं they appear to twinkle on night. ये सब, इन सब का एक, अ, जो एक्सप्लेनेशन है वो तो भी आगे जब हम एग्जांपल्स को डिटेल में पढ़ेंगे तब हमें समझ में आ जाएगा। एक लेमन आपने वाटर में रखा है तो उसका साइज थोड़ा बड़ा लगता है, या फिर कोई ऑब्जेक्ट रखा है तो उसका साइज थोड़ा बड़ा लगता है उसके एक्चुअल साइज के कंपैरिजन में। कल जब हम करेंगे इन सब एग्जाम्पल्स को थोड़ा और अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो सिर्फ फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video. अगर आपका कोई भी सजेशन है so please comment down below. Subscribe the channel and stay tuned for later updates. Thank you.